बूर्णी स्टुडेंट्स वेलकम टू एम्बिश्टिंस वेदिक इंस्टिटूट तुडे वी स्टार्ट कंटिनियूस पाइट अफ देखने वाले हम साइटो काइनेसिस टोसर खतम हुआ था तो उसमें से अभी हम उसी माइटोसिस का सेकंड फेज देखने वाले हम साइटो काइनेसीज यह वाला पॉश्ट में हमको इसक अबने आसुस्टै सबसे पर्सट पोल हम उसकी डइपीनेशिट देखी तेक्य potassium काइनेशिस मीन्स इज़गेश में ते raising और साइटो प्लाजम इसकाल साइटो काइनेसिस सब्सक्राइब लेकिन जब्टर में अल्मोस्ट पूरा का पूरा डिवीजन हो चुका है अभी इस nucleus को surrounded रहता है यह cytoplasm जब तक कि यह cytoplasm का division नहीं होगा तब तक कि यह दोनो daughter nuclei separate नहीं होता है क्योंकि इस daughter nucleus को surrounded होता है plasma membrane है यह तो जब तक कि यह plasma membrane separate नहीं होगा तब तक कि यह दो daughter nuclei separate नहीं होता है तो हमको यहां पर बोलना है कि साइ breeko समका डिवीजन का असनल होता है तो हम दोनों से कमपारिजन करेंगे पारटिकौलर ली कि इन एनिमल खमे में अगर हमको देखना है तो इन ऑनिमल सेल में एगजेक्ज्थल होता क्याइदे क 103 में में इसमें एनिमल सेल में जो प्लाज्मा में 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 ऐसी एक इंद फरोज तयार होती है लिए अभी ऐसे फरोस तयार हुने के वजह से दो डौतर नुकलिया से बोटेर फरोन इच अधर विज्ट यहां पहली क्यों हो से एनीमल सेल में फरोज इसको बोलते हम बिटास में से फरोज बोलते हम यह फरोज फार्म होती है कहां पे इन प्लाजमा मेंब्रेन में इस प्लाजमा मेंब्रेन में यह फरोज तयार होने के वजह से सब्सक्राइब को दॉटर होते है वह दॉटर नुक्ल किस निट खेल होते हैं तो हब इन आपने दatisfय के एंपार कुछ दोनों प्लाजमा मेंब्रेन होता है इस प्लाजमा मेंब्रेन के बीच में विटा इसी सेल प्लेट तयार होती है इसमें लिखूंगा मैं सेल प्लेट तयार हुई इधर देख उसमें से प्लाजम को नाम लिखूंगा मैं ऐसी सेल प्लेट और एनिमल में लिखते हम सेल फरोज तो प्लाजम में सेल प्लेट फॉर्मोने के वज़से दो डॉटर नुकलियाई फिर से यहां पे सेप्रेट होते ह नुक्लियार सेप्रेटेड हुए इन इस वे इन माइटोसीस प्रोसेस में अगर हमको देखना है तो हमारा माइटोसीस प्रोसेस का एम था कि पैरेंट सेल से पैरेंट सेल थी हमारी उस पैरेंट सेल से दो डाटर सेल में फॉर्मेशन्स होता है यह हमारा एम था और इस माइट सेल में होती है को सेल में सोमय एक सेल में में जो रीप्रोड़क्टिव औरगन को छोड़ के हमारा जिते भी रीप्रोड़क्टिव और गुब से जैसे में अगर तो फ्लावर को छोड़के अगर हम एनिमल में देखेंगे तो टेस्टीज ठीक है ओवरी को छोड़के यह सोमेटिक से लोते हैं उसमें साइट मालकों सी प्रोसेस होती है मायटॉसिस तो यह हमारा मायटॉसिस में दो डॉटर नुक्लियार फार्म होते हैं हमको पता चला अभी हम इसके बाद में यहां पर हम मायटॉसिस के अभी सिगनिफिकन्स देखेंगे बाद में मायटॉसिस का सिगनिफिकन्स देखने के बाद हमारा यह मायटॉसिस वाला पोर्शन खतम होता है तो सिगनिफिकन्स अगर हम देखेंगे मायटॉसिस में तो पहल यह ग्रोथ करता है प्लस यह डिवलप्मेंट करता है इस इनी सेल्लर और जानीजम में अगर हम को कोई वूंड होती है जखम होती है उस जखम को हील करने में थिक करने में भी है और वहां पे और न्यू का करता है जब भी अपने को कोई जकाम होती है उन होती है तो उस टाइम में वह जकाम बरने के लिए वहां पे निव टिशू का है अगर हम तीसरा सिंफिकल्स में क्या होता है जो ख्रों मोजों नंबर होते हैं यह घ्रों मोजों में इस जो क्रोमोजोम नंबर रहेंगे यह क्रोमोजोम नंबर इस डाटर सेल में इक वाली डिस्ट्रिब्यूटेट होते हैं यह है सिगनिपिकल्स ऑफ माइटॉसी जिस माइटॉस इसको वाल्डर फ्लेमिंग ने पहली बार ऑप्जर किया था इसके वज़े से उसको नाम दिया था माइटॉसीज तो मेटा यह हमारा पूरा माइटॉसीज का पॉर्शन कम्प्लीट हुआ अभी हम सेल डिवीजन का नेक्स टॉपिक देखने वाले हैं मियोसीज और वो मियोसीज हम अगले वीडियो में उसको लर्न करेंगे